नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं शुभे आपके साथ। अगर आपके भी बच्चे मिडिल स्कूल या प्राइमरी स्कूल में पढ़ाई करते हैं तो ये खबर आपके लिए बेहद ज़रूरी है। जी हाँ, अगर आप अभी तक ये सोच रहे थे कि आपके बच्चे इस वर्ष स्कूल जाएंगे या फिर उनकी पढ़ाई लिखाई दोबारा से शुरू हो जाएगी, स्कूल नए सेशन में शुरू हो जाएगा, तो इस पर अब विराम लगा दिया गया है। दरअसल bihar के शिक्षा मंत्री ashokchaudhary ने यह स्पष्ट कर दिया है कि बच्चों की ज़िंदगी से खिलवाड़ नहीं किया जाएगा। फिलहाल स्कूल खोलने को लेकर कोई भी डिसीजन नहीं लिया जाएगा। आपको बता दें कि लगातार कोरोना का जो कहर है वो जारी है। हालांकि कोरोना वैक्सीन को खोजने की कवायद काफ़ी ज़्यादा तेज़ हो गई है, एक एक करके लगातार प्रशिक्षण किए जा रहे हैं, लेकिन इन सब के बीच अगर हम कोरोना के रफ्तार को देखें तो भले ही वो थोड़ी धीमी पड़ गई हो, खास करके अगर हम bihar की बात करें तो यहाँ पर रिकवरी रेट भी बहुत अच्छी है, लेकिन इन सब के बीच बच्चों के लिए अभी भी स्कूल बंद रखने का फैसला किया गया है। और क्या कुछ खबर है हम आपको बताते हैं विस्तार में। राज्य में कोरोना के कारण मार्च से बंद प्राथमिक और मध्य स्कूलों को खोलने को लेकर सरकार अभी कोई भी जल्दबाजी में नहीं है। शिक्षा मंत्री ashokchaudhary ने स्पष्ट किया है कि पढ़ाई के लिए हम बच्चों की जिंदगी खतरे में नहीं डाल सकते हैं। स्कूल खोलने का निर्णय जल्दबाजी में नहीं लिया जाएगा। इस तरह प्रदेश के पचास हजार से अधिक प्राथमिक स्कूल अभी भी बंद रहेंगे। शिक्षा मंत्री ashokchaudhary ने कहा है कि संक्रमण का खतरा अभी टला नहीं है। दिल्ली में संक्रमण तेजी से फैल रहा है। इसे देखते हुए हम बहुत सोच विचार कर स्कूल खोलने पर फैसला करेंगे। उन्होंने कहा कि एक्सपर्ट की टीम के साथ सलाह करेंगे। इसके बाद उच्च स्तरीय बैठक आयोजित की जाएगी जिसमें ये फैसला होगा कि स्कूल कब खुलेंगे। वैसे प्रदेश में माध्यमिक और उच्चतर माध्यमिक स्कूल खुले हुए हैं, उसमें कोविड की गाइडलाइन का पालन करते हुए क्लास लगाई जा रही है। यह क्लास भी एक तरह से कोचिंग क्लास की तरह संचालित हो रही है। इसमें बच्चे अपनी कठिनाइयों को हल कराने आ रहे हैं। बच्चों और शिक्षकों को भी रोज न बुलाकर एक विशेष फॉर्मूले के तहत बुलाया जा रहा है। एक तिहाई बच्चे ही रोज बुलाए जा रहे हैं। हालांकि इन कक्षाओं में विद्यार्थियों की उपस्थिति निराशाजनक रही है। हालत यह है कि कोविड संक्रमण के डर से दस फीसदी बच्चे भी स्कूल नहीं आ पा रहे हैं। इसके साथ ही हम बत-, आपको बता दें कि कोरोना के बीच प्रदेश के विश्वविद्यालयों में क्लास संचालन को लेकर कुलपति तैयारी कर रहे हैं। हालांकि शिक्षा विभाग अभी वेट एंड वॉच की स्थिति में है। शिक्षा विभाग के प्रधान सचिव संजय कुमार ने कहा है कि हमें कोरोना की स्थिति का अभी आकलन करने की जरूरत है। जल्द ही इस संदर्भ में औपचारिक बैठक बुलाकर परिस्थितियों की समीक्षा की जाएगी। इसके बाद निर्णय लिया जाएगा। इधर प्रदेश के अधिकतर विश्वविद्यालय क्लास संचालन की तैयारी की रणनीति बना रहे हैं। कई ने इस संदर्भ में अनौपचारिक तौर पर खाका तैयार कर लिया है। टीएम भागलपुर विश्वविद्यालय, मुंगेर वीर कुंवर सिंह विश्वविद्यालय, पाटलिपुत्र और patna विश्वविद्यालय क्लास संचालन के संदर्भ में जल्द ही समीक्षा करने जा रहा है।
आपको बता दें कि देश में कोरोना संक्रमण की दूसरे लहर की घोर आशंका जताई जा रही है। इसके साथ ही हम अगर बात करें देश की राजधानी दिल्ली की, तो वहां लगातार कोरोना के केसेस में इजाफा हो रहा है। लगातार कोरोना मरीजों की संख्या बढ़ती हुई दिखाई दे रही है। इसको लेकर अगर हम दूसरे राज्यों की बात करें तो वो भी काफ़ी ज़्यादा सतर्क हो गए हैं। खास करके अगर हम बात करें राजस्थान, गुजरात और साथ ही साथ शिमला की, तो इन जगहों पर रात्रि कर्फ्यू तो लगा ही दिया गया है। और साथ ही अगर शिमला के सर बात करते हैं तो वहां पर रविवार को सभी जो दुकान होंगे, सारे मार्केट्स होंगे, वो बंद होंगे। यानी कि कोरोना की रफ्तार अब धीरे धीरे बढ़ती हुई दिखाई दे रही है। हमने आपको पहले भी ये खबर बताई थी कि ठंड के वक्त में लगातार वैज्ञानिक और डॉक्टर्स इन बातों को दोहरा रहे थे कि ठंड में कहीं ना कहीं कोरोना का जो प्रकोप है वो और बढ़ता हुआ दिखाई देगा और कुछ वैसा ही नज़ारा, वैसा ही जो सीन है वो दिखाई दे रहा है, क्योंकि कोरोना की रफ्तार में अब फिर से एक बार बढ़त हो गई है। हालांकि कोरोना वैक्सीन को लेकर पूरी तैयारी की जा चुकी है, कोरोना वैक्सीन की जो प्रशिक्षण है वो सब कुछ पूरा हो चुका है, लेकिन अभी फिलहाल कोरोना वैक्सीन आई नहीं है। इसलिए अभी इस वक्त हमारे लिए वैक्सीन सिर्फ और सिर्फ मास्क ही है। इसलिए News4Nation भी आपसे अपील करता है कि आप मास्क पहनकर ही घर से बाहर निकले, काम पर जाएं लेकिन मास्क लगाएं और इसके साथ ही सभी कोरोना के प्रोटोकॉल को ज़रूर ध्यान में रखें। और हम आपको ये बता दें कि bihar में फिलहाल कोई भी प्राइमरी या मिडिल स्कूल के बच्चों को स्कूल जाने की इजाज़त नहीं दी जाएगी, इस बात को स्पष्ट कर दिया गया है। फिलहाल के लिए इतना ही। ऐसे ही Updates के लिए आप हमारे साथ बने रहिए और देखते रहिए News4Nation. नमस्कार।